किसान भाइयों, धान को भारत की प्रमुख फसल कहा जाता है। चीन के बाद भारत धान उत्पादन के मामले में दूसरे स्थान पर है। बासमती धान का सबसे बड़ा निर्यातक देश भारत ही है। किसान भाइयों, धान की खेती मई के महीने में शुरू हो जाती है, क्योंकि मानसून का मौसम आने से पहले dhan ki nursery तैयार की जाने लगती है। धान की खेती में सबसे पहले नर्सरी तैयार किया जाता है। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि dhan ki nursery कैसे तैयार की जाती है। तो किसान भाइयों, हम इस वीडियो में बात करेंगे dhan ki nursery kaise taiyar kareं, dhan ki nursery डालने का समय व नर्सरी में कौन सा खाद डालें, ए टू जेड पूरी जानकारी देंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो को पूरा देखें। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pavan group of agriculture में। किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाएं, जिससे कि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहें। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं बीज के चुनाव की। तो किसान भाइयों, dhan ki nursery तैयार करने के लिए सही बीजों का चुनाव जरूरी है। नर्सरी के लिए अधिक उत्पादन देने वाले अच्छे प्रतिरोधी किस्म के बीजों का चुनाव करें। इसके लिए बेहतर अंकुरण वाले सर्टिफाइड बीज को ही लेना चाहिए। बीज लेते समय कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए, जैसे अपने क्षेत्र के हिसाब से अनुशंसित किस्म का चुनाव करना चाहिए, साफ सुथरे और नमी युक्त बीज का चुनाव करना चाहिए, बीज को कीटनाशक और फफूंदनाशक से उपचारित करना चाहिए। किसान भाइयों, अब बात करते हैं बीज की मात्रा की। तो किसान भाइयों, प्रति एकड़ के खेत में हाइब्रिड बीज के 6 किलोग्राम बीज उपयुक्त होता है। प्रति एकड़ के खेत में बासमती किस्म के 5 से 6 किलोग्राम बीज उपयुक्त होता है। किसान भाइयों, प्रति एकड़ के खेत में मध्यम महीन प्रजाति के लिए 6 से 8 किलोग्राम बीज उपयुक्त होता है। किसान भाइयों, प्रति हेक्टेयर खेत में एफ आर आई पद्धति के 7.5 किलोग्राम बीज की जरूरत होती है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं बीज उपचार की। तो किसान भाइयों, धान के उपचार के लिए उसमें नमक डालकर अच्छी तरह से घोल तैयार कर लें। इसके बाद उसमें बीज डालें। अब पानी की सतह पर तैर रहे बीजों को छन्नी की सहायता से निकाल लें। इसके बाद बीजों को जैविक और रासायनिक दो तरह से उपचारित कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि dhan ki nursery कब लगाएं। तो किसान भाइयों, धान की खेती से अच्छा उत्पादन लेने के लिए नर्सरी को सही समय पर लगाना जरूरी है। इससे धान की रोपाई सही समय पर कर सकते हैं। किसान भाइयों, देर से पकने वाली प्रजाति की नर्सरी मई के दूसरे सप्ताह से लेकर जून के दूसरे सप्ताह तक कर देनी चाहिए। हाइब्रिड किस्म जो कम समय में पककर तैयार हो जाती है, उसके लिए उस नर्सरी को मई के अंतिम सप्ताह से लेकर जून के अंत तक लगा सकते हैं। बासमती किस्म की नर्सरी को जून के महीने में लगाना चाहिए। किसान भाइयों, बात करते हैं कि नर्सरी डालने की विधि की। तो किसान भाइयों, धान की नर्सरी तैयार करने के लिए खरपतवार रहित सूखी और उपजाऊ भूमि का चयन करना चाहिए। बीज को 12 से 14 घंटे पानी में भिगोएं, फिर 24 घंटे अंकुरण के लिए छाया में रखें।
एक एकड़ खेत के लिए अंकुरित बीज, बीज को 320 से 400 वर्ग मीटर प्रति एकड़ की दर से नर्सरी बोएं। नर्सरी खेत से 10 सेंटीमीटर मीटर ऊंचे सतह पर होनी चाहिए। किसान भाइयों, अब बात करते हैं कि नर्सरी डालते समय हम कौन सा खाद डालें। तो किसान भाइयों, नर्सरी तैयार करते समय हमें डेढ़ किलोग्राम यूरिया, तीन किलोग्राम डीएपी, दो किलोग्राम एमओपी तथा एक किलोग्राम जिंक सल्फेट का प्रयोग करना चाहिए। नर्सरी की सुरक्षा के लिए 10 से 12 दिन बाद 250 ग्राम कार्बोफ्यूरान थ्री जी का प्रयोग करना चाहिए। 15 से 16 दिन बाद डेढ़ किलोग्राम यूरिया का प्रयोग करना चाहिए, जिससे पौधे ताकतवर हो।